अब rules देखते, बहुत सारे student का मुझे common question रहता है, कि क्या सर ये rules में जो forms वगरे सब कुछ दिये है, क्योंकि यहाँ पर पूरी procedure है, तो ये forms पूरे याद रखना ज़रूरी है, तो मेरा answer नहीं रहेगा, लेकिन देखो, मैं आपको पूरा summarize करके बता रहा हूँ, तो आपको I ये वैसे ही याद रहेगा, जो भी forms में आपको बता रहा हूँ अभी, ये forms आप वैसे ही याद रख पाऊगो, तो देखो, चल, start करते, पहला rule, composition का, rule 3, composition rule CGST, फटा फट बताता हूँ, उसमें 3 rule generally important है, rule 3 1, rule 3 2, and rule 3 3, पहले तो इसको फट से समझ लो कि ये क्या है, तो rule 3 1 किस बारे में बोलता है, कि वहाँ पी लिखा लिखो, existing registered user, मतलब जो पहले कोई law में registered थे, जिसे पहले GST आने से पहले VAT था, excise था, service tax था, तो जो लोग in law में registered थे, उनके लिए 3 1 है, तो उनको क्या बोला है, कि आपको application करना पड़ेगा, पुराने act में अगर आप registered हो, तो आपको application करना पड़ेगा, और वो application करना पड़ेगा GST CMP 01 form में, GST CMP 01 में, और यह application within 30 days करना पड़ेगा, appointed date, मतलब GST 1 July 17 को, तो 1 July 17 से within 30 days आप application कर दो, बस उतना ही 3 1 में लिखा है, जो existing law में थे, फिर दूसरा 3 2 है guys, जो newly registered होना चाहते है, मतलब वो अभी तक registered थे न ना पुराने act में थे, ना GST act में है, तो उनको नया registration लेना है GST act में, तो उनके लिए registration form भरना है, CMP नहीं, CMP stand for composition, इनके लिए CMP नहीं आएगा, इनके लिए आएगा REG 01, registration जिसका नाम है, ऐसे याद रखो, REG 01, क्योंकि यह entirely new user है, फिर rule 33 क्या बोलता है, rule 33 ने simple बता द या, आप पहले GST law में normal scheme में registered होगे, normal scheme में, but बाद में आपको लगा नहीं नहीं यार, ये normal scheme में registration अच्छा नहीं है, हमें तो composition में जाना चाहिए, तो इसलिए आपने क्या क्या, आप you want to switch over to the composition scheme, अब आप normal GST scheme से अगर composition scheme में जाना चाहते हो, तो आप rule 33 में फसेंगे, औ और उस case में आपको भरना पड़ेगा, CMP 02, CMP 02, लेकिन याद रखना, याद रखना guys, ये option आप starting of the year से ही आपको लेना पड़ेगा, first day of financial year, मतलब first of April से ही आपको ये option, अगर करना है तो exercise करना पड़ेगा, तो rule 31 is for existing law में जो थे 32 नए user, और 33 जो पहले normal scheme में थे, अब उन के लिए 33 है, और वो आप switch over कर सकते है, CMP 02 भर के, remember, normal scheme में जब आप थे, तब आपको ITC लेना allowed था guys, याद है आप ITC ले सकते थे, input tax credit का benefit ले सकते थे, बड़ जैसे ही आप composition में आई चुकी, आपके tax rate कम हो चुके, मैंने बताया, अब आप composition scheme में आने के बाद, अब GST, ITC का credit, input tax का credit नहीं ले सकते हो, right, तो वो जो input tax का credit आपने ले के रखा है, जब आप normal scheme में थे, उसे अब आपको reverse करना पड़ेगा, खतम करवाना पड़ेगा आपने book से, और उसके लिए ये form file करना पड़ेगा, GST ITC 03, जिसमें दिया रहेगा आपको, कि आप ITC क्या कर रहे ह रिवर्सल कर रहे हो, ITC रिवर्सल कर रहे हो, okay, और वो ITC रिवर्सल का form, within 60 days आपको भरना है, 1st April से, मतलब जिस दिन आपका, जैसे 1st April, आप 1st April से आपको composition scheme में आप्ट करना है, right, तो within 60 days, मतलब 30th May तक, 30th May of any financial year, तब तक आपको ये GST ITC 03 भरना पड़ेगा, और आपक अरे समझ में आया, क्योंकि normal scheme में आप ITC ले सकते थे, अब आप ITC नहीं ले पाएंगे, इसके बार बाद में, rule 3 है, इसको छोड़ दो, उसको बाद में देखेंगे, अपन GST ITC 03 उपर जो दिया, उसी के बारे में, then, rule 3-4 क्या बोलता है, guys, rule 3-4 stock के बारे में, stock, और ये stock की detail आपको देना है, CMP 03 में, within 90 days from the date of registration, जिस दिन आप registration ले लेंगे, वहां से 90 दिन के अंदर आपके पास क्या stock है, कितने input है, कितने input सेमी finished goods में गए, और कितने input आपके finished goods के है, कितने finished goods है आपके, वो पूरा detail आपको CMP 03 में देना है, okay, तो CMP 01 जो औरेडी registered है, उनके ल में और CMP 03 में आपको stock detail देना है, within 90 days, आरे समझ में आ गया, 313233, 34 हमने बाद में देखेंगे, 34 यह stock वाला है, ओके, और 33A हम लोग बाद में देखेंगे, उसके बाद, और one intimation is dimmed to be information for all the other places, मतलब, आपका दो state में registration है, एक महारास्टर, एक गुजरात, तो आपने एक state म बोल दिया, कि मुझे अब normal scheme से composition में जाना है, महारास्टर में, it is dimmed at के अपने गुजरात में भी बोल दिया, right, तो क्योंकि same pan पे है, तो आपका वहाँ पे भी composition scheme में आप अपने आप चले जाओगे, तो one intimation, एक intimation, सब places के लिए common हो जाएगा, then rule 4, यह important यह effective date क्या उतना बता है, तो effective date हमें मालूम है, जब से GST आया, मतलब जो पहली बार registration ले रहे, उनके लिए appointed date, मतलब 1st July 2017 रहेगी, और जो लोग नए से registration ले रहे, उनके लिए जिस दिन आप registration लेंगे, composition scheme में, section 10 में, वहाँ से आपके लिए registration की date important रहे, composition कौन से section है, section 10, section 10 is for composition scheme, then rule 5 conditions and restriction for composition, यह अपनने औरेडी बहुत detail में रहे, क्या क्या condition होना चाहिए, तो आप composition scheme में आ सकते हो, बहुत detail में हम लोग देख चुके उसको, then validity of composition scheme, एक बार आपको पढ़के छोटना है, validity क्या रहेगी, जब तक आप पूरे conditions को satisfy कर रहे हो, मतलब आपका aggregate turn और जो threshold limit है, cross नहीं करोगे, liability to pay the tax under regular scheme, अगर department को लगा, कि आपने कोई law को contraven किया है, तो फिर department आपको वो scheme से बाहर निकालेगा, और he ceases to satisfy the condition, आपने अगर कोई condition को satisfy नहीं किया, तो department बोलेगा कि तू अभी यह scheme से बाहर निकल रहा है, तो बाहर निकलने से पहले, आपको intimation देना the date of such an event, जिस दिन आपको department बाहर निकालेगा, उसके साथ दिन के अंदर अंदर आपको CMP 04 बरना है, और उसमें बताना है कि मैं यह scheme से बाहर निकल चुका हूँ, composition scheme से बाहर निकल चुका हूँ, यहाँ पे rule 6-2 में department ने आपको बाहर किया, और rule 6-3 में आप खुद भी withdraw कर स अगर आपको लगा कि मुझे यह scheme में फायदा नहीं है, मुझे तो normal scheme में फायदा था, तो you can yourself withdraw from this scheme, और उस case में भी आपको CMP 04 भरना पड़ेगा, तो वही 7 days के अंदर अंदर आपको CMP 04 भरना पड़ेगा, तो validity मैंने बता दिया, जब तक आप चाहो satisfy करो पूरी condition, department अगर आपने कोई condition को वाइलेट किया, तो department आपको बाहर निकाल देगा, आपको खुद निकालना है, तो आप खुद भी निकल सकते हो, लेकिन आपको CMP 04, CMP 03 तक हमने देख लिया था, stock information, CMP 04 अगर आप बाहर निकल रहे हो, तो okay, फिर अगर आपने कोई condition को satisfy नहीं किया, तो department आपके उपर show cause notice issue करे गया, कौन से form में guys, CMP 05 में और बोलेगा कि 15 दिन के अंदर अंदर इस चीज का reply दो कि हम आपको ये scheme से बाहर क्यों ना fake दे, क्योंकि आपने ये rules को contraven किया है, तो हम आपको इस scheme से बाहर क्यों ना fake दे, ये notice, show cause notice आपको department भेजेगा, CMP 04 में, okay, फ position 06 में आपको notice का reply देना है, जो भी आपके उपर 5 में show cause notice आई थी, उसका reply आपको 6 में देना है, और वो देना है, within 15 days है, सब लिखके दिया है, पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, right, और वो reply जब आएगा आपका, उसके 30 दिन के अंदर अंदर department आपके उपर order द department CMP06, आपको, आप reply CMP06 में देंगे और department आपके उपर CMP07 में order issue कर देगा, तो पहले department notice आ रहा है, 5 में, 6 में आप reply कर रहे हो, और 7 में, within 30 days from the reply of the notice, department आपका order pass कर दे रहा है, okay, it's very simple, then, rule 66 क्या बोलता है guys, तो जिनके उपर ये CMP07 का order दिया गया, उनको पूरे stock की detail देना है, GST ITC 01 में, पूरे stock की, और उसमें क्या-क्या आपका credit है, वो पूरी details आपको इसमें देना है, बिल्कुल भी important ही, आप छोड के जा सकते हो, और अगर एक state के लिए आपने information दी, तो ये पूरे state के लिए दी, ऐसा माना जाएगा, okay, तो rule 6 very simple, CMP04, अगर department आपको बाहर न के अंदर-अंदर, reply देंगे, और CMP07 में, आपके उपर order issue हो जाएगा, rule 7 guys, rule 7, we had already seen, इसके लिए क्या-क्या रिट है, manufacturer के लिए 1%, half यहाँ पे इसलिए लिखा है, half CGST का, half SGST का, 2.5% restaurant वालों के लिए, और other वालों के लिए, half percent, मतलब again, 1%, 1%, 5% and 1% in totality, okay, simple, then, explain the manner of submission of the return, composition और presumptive, यह जो return भरना है आपको, यह जो composition में आपाए, तो आपको payment कैसे करना है, taxes का payment and return कैसे भरना है, इसके लिए, right, ध्यान में रखना, payment जो करना है आपको, वो payment quarterly करना है, quarterly guys, ध्यान दो, payment quarterly, return annually है, ध्यान से सुनो, payment जो करना है आपको department को, जैसे, April में, June, quarter खतम हो ग August, September, 18 October तक, October, November, December, 18 January तक और January, February, March, 18 April तक, तो 18th day of the next month, after ending the quarter, आपको payment कर देना है, और वो form है, CMP08, guys, last form, CMP08 में आपको payment detail देना है, payment detail, और 18th day of the month, succeeding such a quarter, और return भरना है, guys, आपको GSTR 4 में, return, GSTR, नाम में यह, GSTR 4 में, और पूरा financial year खतम होने के बाद, 30th April तक, next year के 30 April तक, तो payment quarterly, और return पूरे साल भर का एक साथ GSTR 4 में, 30th April तक भरना है, right, उसमें क्या क्या रहेगा, तो interested, interested, supplies रहेगा, आपका कितना purchase किया, sale किया है, वो पूरी detail आपको देना पड़ेगा, fourth point अपन बाद में देखने वाले, यहाँ पर इसका relevance नहीं है, then, ITC आप ले नहीं सकते हैं, हम already देख चुके, furnishing the details of opting out of the composition scheme, guys, अगर आप composition scheme से बाहर निकलना चाहते हो, तो ensure कर लो, कि आपने पूरा tax भर दिया है, ऐसे तो क्या करेंगे लोग, कि composition scheme से tax जमा कर लेंगे अपने पास, और composition scheme से बाहर निकल ज पड़ेगा और return बरना पड़ेगा, जब तक आप यह काम नहीं करते हो, payment और return का, तब तक आप composition scheme से बाहर नहीं निकल सकते, similarly, next point is for concessional scheme, presumptive 3% वाला, तो आपको पूरा जो tax है, वो पूरा 6% tax पहले, government को बरना है, return बरना है, और उसके बाद ही, आप यह scheme को opt out कर सकते हो, guys, इतना simple है, rule 3, 4, 5, 6, 7, 8, right, 6, 7 only, right, तो देखो, 3 में हम लोगों ने क्या देखा, आपको याद होगा, जो existing user वाले है, 4 में हम लोगों ने देखा, effective date क्या है, first of July बता है, rule 5 में condition क्या है, rule 6, आपको validity, show cause, notice वगरे, 7 में आपको rates दिये हुए, और फिर हम लोगों ने दे तो इस प्रकार, यह composition chapter खतम हो गया, मैं इसके 2-4 questions आपको करवा दिता हूँ, ताकि आपको practical approach भी समझ में आ जाए, right, तो देखो, start करते हैं, देखो, in the previous financial year, the total value of supplies, including invert supplies, taxed under reverse charge basis, हमको मालूम है guys, कि turnor में, मैंने आपको diagram निकाल के दिया था, जब आप aggregate turnor देखेंगे, तो exempt supplies देखेंगे, आप nil rated supplies देखेंगे, आप normal turnor भी देखेंगे, बट उसमें GST taxes के payment आड़ नहीं करेंगे, और ऐसा turnor जिस पे आपने tax reverse charge में बरा, वो भी आप add नहीं करेंगे, लेकिन यहां बूला है कि reverse charge वाला भी इधर है, तो total है 152,60,000 हो, एक करोड बावन लाख 60,000 का, preceding financial year का, अब उसका bifurgation नीचे दिया है देखो, interest rate supplies है forward charge का 75, interest rate supplies nil rated का ये भी consider, nil rated वाला भी consider करेंगे, forward वाला भी consider करेंगे, exempt वाला भी consider करे मतलब ये 1,52,60,000 calculator लो, 1,52,60,000 में से इतना घटा दो, क्योंकि ये पूरे particular, ये इन सब की total इतनी है, तो इसमें से ये minus कर देंगे, तो कितना आता है गाईज देखो, एक करोड पचास लाख, तो exact अगर एक करोड पचास लाख है पिछले साल, तो भी हम current year में composition scheme में जा सक के देख लो, starting में मैंने बताया था, reverse charge वाला जो है, उसको हम लोग aggregate turnover के लिए consider, नहीं, forward charge consider करेंगे, exempted, kneel rated, सबको, लेकिन reverse charge वाले को नहीं करेंगे, then, ये point औरेडी मैं बहुत अच्छे से discuss कर चुका है, आपके से, देखो, इसके उपर example है, important mark कर दो, important, very important point, very very important, X started the profession of film artist, film artist का profession चालू किया, उसने 1 April 2000, जो भी होगा, his interested supply is up to 38 September, 20 lakh, 20 lakh उसका supply था, ये मान के चलो, उसका year, तो 38 September तक, 20 lakh का turner इदर हो गया, very good, 20 lakh का, और आगे क्या हुआ, he applied for the registration, उसको मालूम चल गया, आप मुझे registration लेना पड़ेगा, तो उसने 1st October को registration लिया, और उसके 35 lakh का, तो मैंने बताया था, आपको, कि आपको tax कौन से value पे बरना है, जो value 20 lakh के बाद की value है, यह already देखो, मैं यहाँ पे discuss कर चुका हूँ, अगर आपको मैं दिखा हूँ, यह देखो, यह point है, यह point, page number 74 पे मैं discuss कर चुका हूँ आपसे, कि आपको यह वाले, August से March तक का जो 35 lakhs पे, फिर आपको GST बरना है, 6% की इसाफ से, 3% CGST, 3% SGST, तो 2 lakh 10,000, वही कहानी जो मैंने वहाँ पे आपको बताई, याद है आपको, page number 74 देख के आएंगे, उसके बाद, यह important question, option to opt the composition scheme, चलो, देखो, क्या, अच्छा, यह अलग है, देखो, क्या है, manufacturing concern had affected the interested supplies of 20 lakhs, interested, यह आपके लिए homework, बहुत simple question है, यह homework है आपके लिए, okay, then next, यह देखो, यह important mark करो इसको अगे, very important, चलो, देखो, आपको पूछाए क्या, आपको normal scheme में जाना चाहिए, composition scheme में, और आपको data देखे रखा है, right, तो देखो, Mr. A, retailer, who keeps no inventories, presents the following information for the year, तो purchase of goods है, 50 lakh का है, जिसक selling price inclusive of taxes, 60 lakh का, sales में 5% GST included, right, तो देखो, क्या बोलना चाहरा है हो, कि आपका purchase जो है, guys, वो purchase है आपका 50 lakh का, right, 50 lakh का, और 5% GST, right, तो अपन यह normal scheme वालों के लिए, और यह composition scheme वालों के लिए बात करते, okay, तो यह है 50 lakh का, इधर भी purchase दोनों, और यहाँ पे GST 5%, आपने purchase किया है, तो यहाँ पे 5% लग क्या है, 2,50,000, और यहाँ भी 2,50,000, 5%, comparison पूछा है हमको, okay, तो देखो, यह हो गया total 52,50,000, और यहाँ भी 52,50,000, guys, समझ में आया, now, इतना तो समझ में आ गया, sir, अब देखो, कि यह जो हमने purchase किया, हमने purchase किया, अब यह GST का, अग के लिए, जो actual cost है purchase की, वो केवल 50,000, 50,000, बट अगर आप composition में जाते हो, तो आप इसका ITC नहीं ले पाओगे, ITC composition dealer नहीं ले पाता, बराबर, तो इसलिए आपकी cost हो जाएगे 52,50,000, तो normal scheme में आपकी cost है 50,000, जबकि composition में आपकी cost हो गई 52,50,000, यही point में आपको समझाना चाहता था, तो तुल देखो अब, अब देखो क्या बोलता है, आगे, discuss whether he should opt for composition scheme if the composition tax is 1% of the turnover, आगे क्या दिया देखो, expenses of keeping the statutory record under GST law is 1,20,000, and shall get it reduced to 50,000 in composition, composition में ज्यादा records आपको रखने की जरुवत नी, इसलिए उसकी cost 50,000 है, जबकि आप normal scheme में जाते हो, तो आपको 1,20, लगेंगे, और other expense, दोनों में common है, तीन लाग, तो चलो, cost benefit analysis कर दे, normal scheme में क्या होगा, और composition में क्या होगा, तो cost of goods sold क्या है, तो cost कितनी है, तो हमने देखा normal scheme में 50 लाग, क्योंकि आप ITC ले पा रहे है, जबकि composition में हो गए 52,50,000 है, बराबर, फिर cost of maintaining record, 1,20,000 इधर, composition में 50,000 question में दिया हुआ है, और other expenses, दोनों में 3,3,000,000 के, तो normal scheme के लिए मेरी cost हो गई इतनी, और composition के लिए इतनी हो गई, अब मैं मेरा sale लिखता हूँ, sale दोनों case में मैंने 60,000,000 का किया, 60,000,000 का, but this is inclusive of tax, लेकिन composition में inclusive हो नहीं था, आपको मालू में, composition में तो जो amount आया, उस composition में इसके उपर 1% tax लगा, right, composition में 1% और यहां पर जो normal scheme थी, इसमें inclusive हो है, मतलब 60,000,000 में inclusive हो है, तो 60,000,000,000,000, यह अगर 105 है, तो 100 कितना, 100 कितना, तो यह 100 मतलब यह figure आई, right, यह figure आई, तो यह तो government को जाने वाला है, यह government को, तो आपका revenue कितना है, आपका revenue है, आपक साथ लाग है बट पूरा साथ लाग आपका नहीं क्योंकि साथ में से तो इतना जो अमाउंट है ये गवर्मेंट को जाने वाला है इस इस रेविन्यू आफ्टर टैक्स और टैक्स कैसे निकला साथ लाग डिवाइड बाइ 105 इंटु 5 ये निकला आपका टैक्स मतलब GST ये कितना है 285 714 तो आपने जो साथ लाग जमा किया नॉर्मल स्कीम में उसमें से इतना तो गवर्मेंट को जाने वाला है तो आपके पास इतना ही बचेगा और जो आपका कमपोजिशन है उसमें साथ लाग आ है लेकिन साथ में से 60,000 गवर्मेंट को बढ़ना पड़ेगा तो आपके पास कितना बचेगा इतना तो ये आपका रेवेन्यू है और ये आपकी कॉस्ट है राइट इस इस ए मान के चलो और इस इस बी ये आपका रेवेन्यू ये आपकी कॉस्ट तो A माइनस B A माइनस B तो आपका profit देखो किसमें ज़्यादा है आपका profit ज़्यादा है composition में तो हम आपको suggest करेंगे कि आप composition में जाना चाहिए इतना must question था तो ऐसे भी questions आ सकते हैं very very important mark कर दो एक बार वापस पढ़ो आपको idea clear आ जाएगे खुद स्वाल करके देखना फिर next XYZ is having two factories one factory is located in Rajasthan manufacturing ready-made garment एक Rajasthan में ready-made garment and another factory is in Gujarat and is manufacturing auto component the turn-on detail यह है 28 lakh Rajasthan का और Gujarat का turn-on 18 lakhs so total 46 lakh the company wants to up the composition scheme and in Rajasthan and normal rates in Gujarat ऐसा हो सकता ही गया एक state के लिए composition और एक state के लिए normal ऐसा हो ही नहीं सकता company ऐसा नहीं कर सकता अगर same pan पे है अगर same pan पे तो Rajasthan और Gujarat दोनों में उसको either composition और normal scheme में जाना पड़े वही वहाँ पे लिकाए simple then Ashish Traders has opted the composition scheme in previous financial year it furnishes you the following details for the quarter ending 31st October you are required to determine the tax liability simple traders है traders manufacturer और traders के लिए कितना है 0.5 0.5 मतलब 1% simple तो interset taxable supply है मेरा 28 लाग का और exempt supply 18 लाग का तो exempt supply इस पे तो GST आए गए नहीं aggregate turn-off के लिए इसको consider करते but tax इस पे लगाई नहीं सकते क्योंकि ये exempt supply तो taxable supply 28 लाग का 28 लाग पे 1% तो कितना हैगा 28,000 simple तो इस प्रकार गाईज a very simple chapter composition scheme I hope आपकी पूरी ideas मैंने clear कर दी बस गाईज ये hardly आपका 40 to 50 minutes पूरा chapter with rules मैंने with example भी खतम करवा दिया I hope आप बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और result मुझे बताएंगे ओके thank you thank you so much